बच्चे को अपनी मा की गर्व में विक्षित होने में 9 मुहिनों का समय लगता है लेकिन इस सफर की आखिर सुरुआख कहां से होती है जब एक पुरुस एक महिला के साथ फिजिकल इंटिमेट होते हैं जिससे स्पर्म आगे की तरब पुष्वने लगता है बहुत सारे स्पर्म तो वजाइना के एस्टिक इंवर्मेंट के कारण खत्प हो जाते हैं जबकि बच्चे बे स्पर्म जब यूट्रेस तक पहुंसते हैं तब वहां के इम्यून सिस्टम स्पर्म को बारे स्पर्म समस्कर मारने लगती है अब फॉलॉपियन टीप तो पहुंसते पहुंसते के बाद हजार स्पर्म में बसते हैं जो फॉलॉपियन टीप के सिलियरी स्पर्म में फसकर मर जाते हैं अब कुछ दरजनों स्परम ही अंडे तक पहुंचते हैं इन में से जो सबसे मजबूती स्परम होता है वही अंडे में प्रवेश करता है फटलाइजिशन के लिए जब इस परम में से male nucleus, female nucleus के साथ huge होती है तब अंडे बहुत सारे सिल्स में डिवाइड होते हुए एक भूर्ण का निर्मान करती है जो आगे एक और्गेंडिजम में बदल जाती है